हेलो एवरीवन, इस वीडियो में आप पढ़ेंगे rural entrepreneurship, ग्रामीण उद्यमिता। तो नेक्स्ट आप देखते हैं कि rural entrepreneurship से रिलेटेड कौन-कौन से टॉपिक आप इस वीडियो में पढ़ेंगे। तो फर्स्ट आता है इसका meaning, definition, features, need, advantages, importance, problems in growth of rural entrepreneurship और recommendation to solve the problem. तो हम पहले Problems देखेंगे, फिर रिकमेंड करेंगे कैसे उसको सॉल्व किया जा सकता है। फिर नेक्स्ट आता है कि गवर्नमेंट Schemes कौन-कौन सी चल रही है rural entrepreneurship के लिए इंडिया में। इन सभी को डिटेल में पढ़ने से पहले कॉर्नर आई बटन पर क्लिक करके आप Entrepreneurship Development की Playlist देख सकते हैं, जिसमें कि आप इससे रिलेटेड डिफरेंट टॉपिक पे वीडियो देखेंगे। और डिस्क्रिप्शन में मैनेजमेंट और कॉमर्स से रिलेटेड डिफरेंट सब्जेक्ट्स के वीडियो के Playlist का लिंक अवेलेबल है, आप वहाँ से देख सकते हैं। वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक कीजिए, चैनल को Subscribe कीजिए और कमेंट कीजिए। और किसी टॉपिक पे वीडियो चाहिए तो आप कमेंट कर सकते हैं। अब इन सभी को डिटेल में देखते हैं। तो फर्स्ट आता है कि rural entrepreneurship की डेफिनेशन। तो rural entrepreneurship बताता है कि कोई भी नए इंटरप्राइजेस को नए प्रोडक्ट और सर्विसेज के साथ नए मार्केट में क्रिएट करता है और यूज़ करता है एडवांस टेक्नोलॉजी को रूरल एरिया में। मतलब rural entrepreneur जो कि अपने इंटरप्राइजेस को रूरल एरिया में स्टेब्लिश करता है वो होता है rural entrepreneur. तो Entrepreneurship हमको पता है कि एरिया के अकॉर्डिंग रूरल को बांटा गया कि दो एरियाज़ होते हैं, एक अर्बन एक रूरल। अर्बन जो मेट्रो सिटीज़ या बड़ी सिटीज़ होती है जहाँ की हाई पॉपुलेशन होती है, वहीं रूरल एरिया जो कि विलेजेस होते हैं जहाँ पे कम फैसिलिटीज़ अवेलेबल होती है और पॉपुलेशन भी कम होती है। तो जो भी नॉन अर्बन एरिया होते हैं उनको हम रूरल एरियाज़ बोलते हैं। ये बताता है कि कैसे रूरल एरिया में इंडस्ट्रीज़ को इस्टेब्लिश किया जा सकता है, उसके लिए rural entrepreneurship को डिफाइन किया गया है। मतलब जो एरिया का डेवलपमेंट अभी तक नहीं हुआ है उसके डेवलपमेंट के लिए rural entrepreneur आगे आते हैं। नेक्स्ट डेफिनेशन कि rural entrepreneur Entrepreneurship जो कि वैल्यू एडिशन करता है रूरल रिसोर्सेज में, रूरल एरिया में, जहाँ पे कि संसाधनों की कमी है तो वहाँ पे रिसोर्सेज को अवेलेबल करवाए और उनके रिसोर्सेज जो अवेलेबल हैं उनके साथ इंगेज रहे, मतलब रूरल एरिया के रिसोर्सेज का यूटिलाइजेशन करता है। Rural entrepreneurship एबिलिटी होती है किसी भी कम्युनिटी के अंदर कि ग्रास को गोल्ड में कन्वर्ट करना। मतलब एक बिहेवियर थ्रेट होता है कि किसी भी इंडिविजुअल के अंदर हम देखें कि क्या पोटेंशियल रिक्वायर्ड है, कितनी बिजनेस अपॉर्चुनिटीज़ को वो देख सकता है उसके सराउंडिंग्स और उसका वो एडवांटेज ले। मतलब उसको लग रहा है कि रूरल एरिया में क्या डेवलपमेंट हो सकता है, उस चीज़ को वो देख के वहाँ पे डेवलपमेंट करे। Next definition according to K V I C, Khadi and village industry commission. ये विलेज इंडस्ट्री रूरल इंडस्ट्रीज़ का मतलब होता है कि इंडस्ट्री जो कि रूरल एरिया में लोकेटेड होती है, जहाँ की पॉपुलेशन दस हज़ार से ज़्यादा नहीं होती, जहाँ पे दस हज़ार से कम लोग रहते हैं। मतलब अदर फिगर्स में जहाँ पे कि गुड्स और सर्विसेज प्रॉपर तरीके से अवेलेबल नहीं है, पावर नहीं है। और यहाँ पे आपका fixed capital investment per head मतलब पर व्यक्ति पे आपका वन थाउजेंड से ज़्यादा नहीं होता है। तो ये इंडस्ट्रीज़ आपके लिए के वी आई सी जो कि रूरल इंडस्ट्रीज़ के लिए उन्होंने ये डेफिनेशन दी थी और इनका प्रोग्राम भी चलता है कि रूरल एंटरप्रेन्योर को कैसे डेवलप किया जाए उनके डेवलपमेंट के लिए। नेक्स्ट नेक्स्ट आता है definition according to government of India. कोई भी इंडस्ट्री जो कि रूरल एरिया में लोकेटेड है और विलेज और टाउन में जिसकी पॉपुलेशन बीस हज़ार से कम है और जिन्होंने अपने बिजनेस में इन्वेस्टमेंट प्लांट मशीनरी में तीन करोड़ से कम का किया, उसको हम विलेज इंडस्ट्री बोलते हैं। तो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के अकॉर्डिंग जहाँ की उस एरिया को वो रूरल एरिया मानती है जहाँ पे पॉपुलेशन बीस हज़ार से कम हो और उनका इन्वेस्टमेंट बिजनेस में तीन करोड़ से कम हो, तो वो होता है रूरल एरिया। नेक्स्ट नेक्स्ट आता है Features ऑफ रूरल इंडस्ट्री की रूरल इंडस्ट्री के क्या Features होते हैं। तो फर्स्ट आता है वेरी लो इन्वेस्टमेंट की रूरल एंटरप्रेन्योर बहुत कम इन्वेस्टमेंट में अपना काम करते हैं। मतलब डेफिनेशन में बताया गया कि तीन करोड़ से कम जिनका बिजनेस होता है वो रूरल एंटरप्रेन्योर। तो इनके इन्वेस्टमेंट में हो सकता है फाइव लाख टेन लाख, तो ऐसे भी इन्वेस्टमेंट से इनका बिजनेस स्टार्ट होता है। नेक्स्ट आता है लो गेस्टेशन पीरियड की जो इनके डेवलपमेंट के स्टेजेस का जो टाइम पीरियड होता है वो बहुत कम होता है, मतलब इनको बहुत कम टाइम मिलता है, हो सकता है two to four month, six month, one year, इस टाइम पे इनको ग्रो करना होता है। नेक्स्ट आता है यूज़ ऑफ ट्रेडिशनल स्किल्स कि जो भी इनके पास स्किल्स होती है वो ट्रेडिशनल होती है, ये बहुत ज़्यादा एडवांस टेक्नोलॉजी पे वर्क नहीं करते कि प्रोडक्शन के एडवांस टेक्नोलॉजी का यूज़ करें, बल्कि ये मेनली वर्कर्स पे, मेन पावर पे ज़्यादा इनका फोकस होता है, तो ये ट्रेडिशनल स्किल्स का ही यूज़ करते हैं। नेक्स्ट आता है डिसेंट्रलाइजेशन प्रोडक्शन सिस्टम कि जो इनके प्रोडक्शन का सिस्टम होता है वो डिसेंट्रलाइज हो जाता है, मतलब सेंट्रलाइजेशन होता है एक के पास पावर होना, पर डिसेंट्रलाइजेशन होता है कि पावर का डिवाइडेशन हो जाता है बहुत सारे लोगों में। तो इनका प्रोडक्शन सिस्टम भी ऐसा होता है कि इनमें बहुत सारे लोग होते हैं, उनमें डिवाइड होता है कि वो अपने रोल रिस्पॉन्सिबिलिटी के अकॉर्डिंग काम करते हैं, तो ये अच्छी तरीके से काम नहीं भी कर पाते क्योंकि इनको कोई प्रॉपर तरीके से गाइडेंस देने वाला नहीं होता है। नेक्स्ट आता है product are either mass consumer goods और हैंडीक्राफ्टेड। जो भी ये गुड्स बनाते हैं वो कंज्यूमर गुड्स होते हैं या हैंडीक्राफ्टेड, मतलब हाथ से बने हुए जो हैंड एम्ब्रॉयडरीज या फिर आप डेकोरेशन के आइटम्स बोल सकते हैं जो कि हाथ से बने होते हैं, हैंडबैग्स जो कि बहुत एम्ब्रॉयडरी के साथ बने होते हैं, तो ये मेनली उन चीज़ों को बनाते हैं। नेक्स्ट आता है use of locally available market, जो इनके पास लोकल में मार्केट अवेलेबल होता है ये उसी का यूज़ करते हैं। फिर आता है कैटर टू लिमिटेड मार्केट कि इनका जो मार्केट एरिया होता है वो बहुत लिमिटेड होता है, मतलब आप ये रूरल एरिया में ही अपने प्रोडक्ट को सेल कर रहे होते हैं तो ये लिमिटेड होता है कि इंटरनेशनली या फिर ज़्यादा मार्केट इनके पास अवेलेबल नहीं होता है प्रोडक्ट को सेल करने के लिए।
लास्ट आता है product have unique and aesthetic nature, कि जो प्रोडक्ट होता है वो यूनिक नेचर का या एस्थेटिक नेचर का होता है, मतलब कुछ भी प्रोडक्ट यूनिक होता है जो कि अवेलेबल नहीं होता है, मतलब ये रूरल एरिया में कुछ यूनिक करते हैं। तो ये होते हैं features of rural industries. Next आता है Need ऑफ rural entrepreneurship, कि क्या Need होती है rural entrepreneurship की। तो फर्स्ट आता है कि जो हमारी इंडियन पॉपुलेशन है उसमें सेवेंटी परसेंट लोग रूरल एरिया में रहते हैं, तो इसलिए इंपॉर्टेंट होता है कि वहाँ का डेवलपमेंट हो। सेकेंड आता है रूरल इंडस्ट्रीज लेबर इंसेंटिव्स होती है, मतलब ये ज़्यादा बेस्ड लेबर पे होती है कि वहाँ पे लोग ज़्यादा लेबर की तरह काम करते होते हैं, तो आपको वहाँ पे इजीली लेबर्स काम करने के लिए मिल जाते हैं कम कॉस्ट में, और उन लोगों को भी ज़रूरत होती है काम की। नेक्स्ट आता है कि जो रूरल और अर्बन लोगों की इनकम होती है उसमें बहुत ज़्यादा डिफरेंस होता है कि अर्बन लोग ज़्यादा हाई इनकम अर्न करते हैं, उनका लिविंग स्टैंडर्ड हाई होता है, वही रूरल एरिया के लोगों की इनकम कम होती है कंपेयर टू अर्बन एरिया। फिर नेक्स्ट आता है रीजनल डेवलपमेंट की जो भी एरिया है उसका रीजनल डेवलपमेंट हो, मतलब वहाँ पे अगर नई इंडस्ट्रीज़ खुलती है तो लोगों को एम्प्लॉयमेंट मिलता है, वहाँ के लोगों का स्टैंडर्ड, वहाँ के उस एरिया की ग्रोथ होती है, मार्केट डेवलप होता है, तो पूरी तरीके से ओवरऑल वहाँ का रीजनल डेवलपमेंट होगा। नेक्स्ट आता है rich in traditional art and handicrafts, कि जो रूरल एरियाज़ होते हैं बहुत ज़्यादा रिच होते हैं ट्रेडिशनल आर्ट और हैंडीक्राफ्ट्स में, मतलब आप हाथ से बनी चीज़ें और ट्रेडिशनल आर्ट्स को देख सकते हैं वहाँ पे, जो कि बहुत सुंदर होती है और बहुत मुश्किल से आपको ऐसे कहीं पे अर्बन एरियाज़ में नहीं मिलेगी, तो ये उनकी एक स्पेशलिटी होती है। नेक्स्ट आता है कि रिड्यूस करता है पॉवर्टी को, growth of slum and population in city, जो भी गरीबी है उसको कम करता है और जो भी स्लम एरिया होता है वहाँ का डेवलपमेंट या ग्रोथ करता है। मतलब स्लम एरिया जहाँ पे लोगों के रहने के लिए घर तक नहीं होता है उन लोगों के पास, तो रूरल एंटरप्रेन्योर जैसे ही होंगे तो लोगों के लिए एम्प्लॉयमेंट जनरेट होगा, तो वहाँ के लिए कुछ अच्छा होगा, उनके लोगों को फ्री एजुकेशन प्रोवाइड कर सकते हैं, तो ये बहुत सारे तरीक़ों से वहाँ की ग्रोथ होगी। फिर नेक्स्ट आता है अवेकन द यूथ, जो भी एक कोई एंटरप्रेन्योर या कोई एक सक्सेसफुल बिजनेसमैन बनता है तो दूसरे बहुत सारे लोगों को इंस्पायर करते हैं, तो ये यूथ को जगाने के लिए और उनको वैसा बनाने के लिए बहुत इंपॉर्टेंट होता है। नेक्स्ट आता है इंक्रीज़ करता है लिटरेसी रेट को रूरल पॉपुलेशन में, कि लोग ज़्यादा एजुकेटेड हो, ज़्यादा पढ़ें। फॉर एग्जांपल कि एक एरिया में कॉलेजेस या स्कूल्स प्रॉपर नहीं थे, मतलब स्कूल्स भी था तो टेंथ क्लास तक, इलेवन ट्वेल्थ नहीं था, तो वहाँ पे लोगों को लगा कि ऐसा कोई वहाँ का एक व्यक्ति बाहर पढ़ने गया, उसको आइडिया है कि इस एरिया में इतना डेवलपमेंट हो सकता है कि लोगों को अच्छी एजुकेशन प्रोवाइड की जाए, तो उसने इलेवन ट्वेल्थ कॉलेजेस सब वहाँ पे स्टार्ट किया, तो वहाँ के लोगों ने सभी बच्चों को स्कूल्स कॉलेजेस भेजना स्टार्ट कर दिया, तो एक, कुछ लोग तो वहाँ से पढ़ पढ़ के अच्छी जॉब्स मिली उनको, तो ऐसे करके लिटरेसी रेट भी इंक्रीज़ होता है रूरल एरिया के पॉपुलेशन का। नेक्स्ट।
नेक्स्ट आता है एडवांटेजेस ऑफ rural entrepreneurship की rural entrepreneurship के क्या एडवांटेजेस होते हैं। तो इसमें फर्स्ट आता है यूटिलाइज द आइडियल कैपिटल, की जो भी कैपिटल जिनका अभी तक कोई यूज़ नहीं हो रहा था, जो रखी हुई थी, तो उसको पूरी तरीके से यूटिलाइजेशन करने के लिए इंपॉर्टेंट होता है कि वो कुछ बिजनेस में लगाए ताकि वो इंक्रीज़ हो सके। नेक्स्ट आता है यूटिलाइज लोकल रिसोर्सेज, की लोकल रिसोर्सेज जो भी अवेलेबल है उनके पास, मेन मशीन मटेरियल उनका प्रॉपर तरीके से वो यूज़ कर सकते। नेक्स्ट ये एम्प्लॉयमेंट की अपॉर्चुनिटीज़ को प्रोवाइड करता है। नए बिजनेस खुलते हैं तो वहाँ पे ज़्यादा लोगों की ज़रूरत होगी, तो अगर वहाँ पे फिफ्टी लोगों की ज़रूरत है, हंड्रेड लोगों की ज़रूरत है, तो इतने लोगों के लिए वो बिजनेस एम्प्लॉयमेंट को जनरेट करते हैं। नेक्स्ट आता है avoid the migration of rural population, कि जो पॉपुलेशन रूरल एरिया में रह रही थी वो कहीं सिटीज़ में जा रही होगी या अर्बन एरिया में जा रही होगी, तो उनके माइग्रेशन को रोक, रूरल एरिया में ही वैसी जॉब्स वैसी फैसिलिटीज़ अवेलेबल है तो वो क्यों जाएंगे। नेक्स्ट आता है बैलेंस रीजनल डेवलपमेंट, कि जो भी रीजनल एरिया की ग्रोथ है उसको बैलेंस करते हैं कि कैसे उसको और ग्रोथ और उसका डेवलपमेंट हो सके। एक बिजनेस खुलेगा उसको देख के सेम कोई दो बिजनेस दूसरा बिजनेस खोलता है, तीसरा, तो ऐसे करके पूरे एरिया का ग्रोथ होता है। नेक्स्ट आता है प्रमोट ऑफ आर्टिस्टिक एक्टिविटी, जो लोगों के अंदर आर्टिस्टिक एक्टिविटीज़ होती है, मतलब कि वहाँ पे आपने देखा होगा बहुत पहले कि वो उनसे स्वेटर्स बनाते थे, कुछ कढ़ाई के डिज़ाइंस बनाते थे, एम्ब्रॉयडरीज कर लेते थे, तो वो आर्टिस्टिक वर्क को भी प्रमोट किया जा सकता है। नेक्स्ट आता है चेक ऑन सोशल लेवल्स, कि क्या समाज की बुराइयां हैं उनको ख़त्म किया जा सके, मतलब सोसाइटी भी थोड़ा ओपन माइंडेड बने। फिर नेक्स्ट आता है इनकरेज द रूरल यूथ, जो भी रूरल यूथ होते हैं रूरल एरिया के उनको इनकरेज किया जाए ताकि वो भी मोटिवेट हो, भी जो करना चाहते हैं वो कर सके। नेक्स्ट आता है स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग, कि लोगों के जीने का तरीका, उनकी लाइफस्टाइल को इंक्रीज़ किया जा सके। अगर वो हाई अर्निंग करते हैं तो हाई इन्वेस्टमेंट भी कर सकेंगे। नेक्स्ट आता है इक्विटेबल डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ इनकम, जो भी उनकी इनकम है उसको इक्वली डिस्ट्रीब्यूट किया जाए सभी लोगों के बीच में। तो ये थे कुछ advantages of rural entrepreneurship. Next next आता है importance of rural entrepreneurship in India, कि क्या Importance होते हैं rural entrepreneurship के। तो फर्स्ट आता है proper utilization of local resources, जो भी लोकल रिसोर्सेज अवेलेबल है, मतलब आपके पास मेन मनी मटेरियल मशीन्स जो भी अदर रिसोर्सेज है उन सभी का आप प्रॉपर तरीके से यूटिलाइजेशन कर सकें। नेक्स्ट आता है एम्प्लॉयमेंट जनरेशन, कि लोगों के लिए एम्प्लॉयमेंट को जनरेट करता है कि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को रोज़गार मिल सके। नेक्स्ट आता है प्रिवेंट रूरल एक्सोडस, कि जो लोग रूरल एरिया से अर्बन एरिया की ओर जा रहे थे उनको रोकता है कि वो वहीं पर रहें, वहीं पर अच्छी लाइफ मिल सकती है और रिसोर्सेज उनको अवेलेबल हो सकते हैं, एम्प्लॉयमेंट मिल सकता है।
फिर नेक्स्ट आता है फोस्टर्स इकोनॉमिक डेवलपमेंट, कि इकोनॉमिक डेवलपमेंट को बढ़ावा देता है। जैसे लोगों की इनकम इंक्रीज़ होगी तो अल्टीमेटली इकोनॉमी का डेवलपमेंट होता है। नेक्स्ट आता है अर्निंग ऑफ फॉरेन एक्सचेंज, कि जो भी फॉरेन एक्सचेंज होता है उससे अर्निंग होती है। अगर आप रूरल एरिया में अच्छा कोई सा बिजनेस, अच्छी हैंडीक्राफ्ट्स वाली चीज़ें बना रहे हो, लोग फॉरेन में उसको लाइक कर रहे हो, तो आप इंटरनेशनली उस मार्केट में सेल कर सकते हैं, जिससे कि आप फॉरेन एक्सचेंज के थ्रू भी अर्निंग कर सकते हैं। नेक्स्ट आता है producers goods of consumer choices, कि कंज्यूमर की चॉइस के अकॉर्डिंग गुड्स को प्रोड्यूस करें और उनकी नीड्स वांट्स को सेटिस्फाइड करें। फिर नेक्स्ट आता है Entrepreneur Development. अगर rural entrepreneurship का डेवलपमेंट हो रहा है तो अल्टीमेटली एंटरप्रेन्योर्स और बढ़ते जा रहे हैं, इंक्रीज होते जा रहे हैं, नए बिजनेस खुल रहे हैं। तो ये थे कुछ importance of rural entrepreneurship in India. Next next आता है problems in growth of rural entrepreneurship, की क्या क्या Problems आती है जब भी rural entrepreneurship की ग्रोथ होती है। तो इसमें फर्स्ट आता है lack of infrastructure facilities. Infrastructure facilities मतलब कि जो हमारी इंफ्रास्ट्रक्चर कंस्ट्रक्शन से रिलेटेड कनेक्टिविटी वाले जो हमारे रिसोर्सेज होते हैं, रोड, बस, ट्रेन, तो उनके सारी फैसिलिटीज़ अवेलेबल होना प्रॉपर तरीके से, तो रूरल एरिया में आपको ये अवेलेबल नहीं हो पाता है। नेक्स्ट आता है non supportive attitude of financial institution. जो भी फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस होते हैं लाइक बैंक या अदर इंस्टीट्यूट जो कि लोन प्रोवाइड करते हैं, वो भी आपको सपोर्ट नहीं करते क्योंकि उनको ऐसे नहीं लगता है कि आप सक्सेसफुल हो सकते हैं उस एरिया में, तो ये एक उनका एटीट्यूड होता है। नेक्स्ट आता है लैक ऑफ टेक्निकल ना हो, जो भी टेक्नोलॉजी से रिलेटेड नॉलेज होता है वो भी बहुत कम होता है उनके पास। क्या एडवांस टेक्नोलॉजी या टेक्नोलॉजी में क्या डेवलपमेंट हुआ है, तो वो उन एडवांस मशीनों का यूज़ नहीं करते हैं जिससे कि कॉस्ट कम हो सकती है और क्वालिटी इंक्रीज़ हो सकती है, तो ये एक डिसएडवांटेजेस होता है। नेक्स्ट आता है लैक ऑफ कम्युनिकेशन फैसिलिटीज़, कि आपको इन्फॉर्मेशन या कम्युनिकेशन बहुत फास्ट नहीं होता, आप अपडेट नहीं होते हैं बाहर के मार्केट से, तो यहाँ पे एक डिसएडवांटेजेस होता है। नेक्स्ट है लैक ऑफ वेयर हाउसिंग फैसिलिटीज़, जहाँ पे कि आप प्रोडक्ट को ज़्यादा क्वांटिटी में स्टोरेज करके रख सकते हैं, वो भी अवेलेबल नहीं होते हैं आपके लिए, तो ये एक प्रॉब्लम आती है रूरल एंटरप्रेन्योर के लिए। नेक्स्ट है rigidity of rules while providing of loans. जो भी लोन्स मिलते हैं या प्रोवाइड करते हैं उसके लिए बहुत कठोर नियम होते हैं, मतलब बहुत सारी आपको सिक्योरिटीज़ देनी होगी, जितना आप लोन लेते हैं उससे आपको डबल सिक्योरिटीज़ देनी होती है, तो वो सारी Problems आती है। तो अगर आपको प्रॉपर टाइम पे लोन नहीं मिल पाएगा तो आप कैसे बिजनेस को स्टार्ट करेंगे। फिर नेक्स्ट आता है लैक ऑफ क्वालिटी मैनेजमेंट, कि जो रूरल एंटरप्रेन्योर होते हैं वो क्वालिटी को मैनेज नहीं कर पाते कि कितनी क्वालिटी वाले प्रोडक्ट को लोगों को अवेलेबल करवाना है। नेक्स्ट है लैक ऑफ फाइनेंस, कि उनके पास प्रॉपर तरीके से कैपिटल या फंड अवेलेबल नहीं है जिससे कि वो सारे रिसोर्सेज को कलेक्ट कर सके जो कि इम्पॉर्टेंट होते हैं किसी भी बिजनेस के लिए। नेक्स्ट आता है non availability of skilled labour. जो भी स्किल्ड लेबर होते हैं वो अवेलेबल नहीं है, मतलब कि हाई एक्सपीरियंस या स्किल्स वाले जितनी डिग्रीज होनी चाहिए वो रूरल एरियाज़ में अवेलेबल नहीं होते, तो वो एक प्रॉब्लम होती है। आपके बिजनेस को सही तरीके से कैसे रन करवा पाएंगे, अगर एक्सपीरियंस लोग हैं तो वो इजीली कर सकते हैं। नेक्स्ट आता है fear to invest in the business, कि रूरल एंटरप्रेन्योर को फियर रहता है कि अगर वो बिजनेस में मनी को इन्वेस्ट करें तो उससे प्रॉफिट होगा या नहीं होगा, प्रॉब्लम आती है। नेक्स्ट आता है पॉलिटिकल एंड स्ट्रक्चरल प्रॉब्लम, कि पॉलिटिक्स के जो भी रूल्स रेगुलेशन है उसको फॉलो करना, लाइक अभी जैसे टैक्स पे करना है टाइम पे, जीएसटी पे करना। आप कोई ऐसा बिजनेस करें जिसमें आपको लाइसेंस लेने की ज़रूरत है तो आपको गवर्नमेंट से पूरे डॉक्यूमेंटेशन पहले बनवाने होंगे, फिर आप बिजनेस कर सकते हैं। नेक्स्ट आता है poor knowledge in the account maintenance, कि आपको फाइनेंशियल अकाउंटिंग का प्रॉपर तरीके से नॉलेज नहीं है कि आपको कैसे मैनेज करना है, मतलब कितनी कॉस्ट लग रही है, कितना आप, आपको प्राइस रखना चाहिए, कितना प्रॉफिट होगा, कितनी वर्किंग कैपिटल या आपको कैश का मैनेजमेंट करना आना चाहिए, कैश फ्लो का मैनेजमेंट। तो आपको अकाउंट्स का पूरी तरीके से नॉलेज नहीं है, जिसकी वजह से आप उसका सही तरीके से मैनेजमेंट नहीं कर सकते, तो आप सही तरीके से अकाउंट को मेंटेन नहीं करते। नेक्स्ट है purchasing power of rural area. जो रूरल एरिया में लोग होते हैं वो बहुत कम क्वांटिटी में किसी भी प्रोडक्ट को ख़रीदते हैं या फिर सिर्फ ज़रूरत वाली चीज़ों को ख़रीदते हैं, तो उनकी परचेसिंग पावर भी कम होती है। फिर नेक्स्ट आता है कंपटीशन, कि कभी आप ऐसा हो सकता है जो रूरल एरिया में जो ऑलरेडी बिजनेस चलते हैं लोग एक ने स्टार्ट किया वैसे ही सेम दूसरा करना चाहता है, तो क्या होता है कंपटीशन इंक्रीज हो जाता है। तो ये सारी Problems आती हैं rural entrepreneurship के अंदर। नेक्स्ट आता है recommendation to solve the problem, कि क्या क्या रिकमेंडेशन है कि कैसे इन Problems को सॉल्व किया जा सकते हैं। तो फर्स्ट आता है एजुकेट द rural entrepreneur, कि जो भी rural entrepreneur है उनको प्रॉपर तरीके से एजुकेशन प्रोवाइड की जानी चाहिए कि उनको सारी चीज़ों के बारे में नॉलेज हो। अगर उनको कुछ भी चीज़ें करनी है, मतलब टेक्नोलॉजी का नॉलेज हो, प्रोडक्शन का, मार्केटिंग का, बिजनेस करने का, तो वो सारी एजुकेशन रूरल एंटरप्रेन्योर्स को प्रोवाइड की जानी चाहिए। नेक्स्ट आता है other finance with low rate of interest, कि rural entrepreneur को प्रमोट करने के लिए उनको कम प्राइजेस में या ज़ीरो इंटरेस्ट रेट पे उनको लोन प्रोवाइड किया जाना चाहिए ईजीली, ताकि वो जल्दी से अपने बिजनेस को स्टार्ट करके ग्रो कर सकें। नेक्स्ट आता है गवर्नमेंट एक्शंस, की गवर्नमेंट को एक्शंस लेना चाहिए कि कैसे प्रमोट करें। मतलब वो बहुत सारे Entrepreneurship Development प्रोग्राम चलाती है, पर वो बाद में फीडबैक नहीं लेती कि वो सही तरीके से रन हुए नहीं हुए, उनका क्या रिजल्ट आया। मतलब उन्होंने सिर्फ प्लान बनाया, स्टार्ट करवा दिया और लोगों के ऊपर छोड़ दिया, पर वो प्रोग्राम सही तरीके से कुछ तो चलते हैं पर कुछ नहीं चलते। तो उनको देखना चाहिए कि उनका क्या सक्सेस रेट है। तो ये कुछ तरीके हैं जिससे कि इस प्रॉब्लम को सॉल्व किया जा सकता है। नेक्स्ट नेक्स्ट आता है government schemes for rural entrepreneurship in India, कि कौन कौन सी गवर्नमेंट Schemes चला रही है rural entrepreneurship को प्रमोट करने के लिए इंडिया में। तो फर्स्ट है entrepreneurship development institution scheme, second है राजीव गांधी उद्यमी मित्रा योजना, नेक्स्ट है performance in credit rating schemes. Next है product development, design, intervention and packaging. Next है खादी कारीगर जनश्री बीमा योजना फॉर खादी आर्टिसंस। नेक्स्ट है मार्केटिंग असिस्टेंट स्कीम। लास्ट है provision of urban amenities to rural area. तो ये बहुत सारी स्कीम जो कि रूरल एंटरप्रेन्योर को प्रमोट करने के लिए इंडिया में चल रही है। नेक्स्ट आता है role of rural entrepreneur in economic, कि रूरल एंटरप्रेन्योर का क्या रोल होता है इकोनॉमी के अंदर। फर्स्ट आता है फॉर्मेशन ऑफ कैपिटल, कि कैसे कैपिटल को और बढ़ाया जा सकता है, उसका फॉर्मेशन किया जा सकता है। अगर आपने कहीं पे इन्वेस्टमेंट किया है तो आपको पता ही है कि वो और इंक्रीज़ होते जाएगा, तो इसलिए बहुत इंपॉर्टेंट होता है। नेक्स्ट आता है बैलेंस रीजनल डेवलपमेंट, की जो भी रूरल एरिया हो उसका और डेवलपमेंट हो, वहाँ पे अच्छी एजुकेशन मिले, लोगों का स्टैंडर्ड इंक्रीज़ हो, एम्प्लॉयमेंट जनरेट हो, तो इकोनॉमी का डेवलपमेंट होता है। नेक्स्ट आता है जनरल एम्प्लॉयमेंट की ज़्यादा एम्प्लॉयमेंट की अपॉर्चुनिटीज़ रूरल एरिया के लोगों को मिले, जितने ज़्यादा बिजनेसेस खुलेंगे उतना ज़्यादा एम्प्लॉयमेंट जनरेट होगा। नेक्स्ट आता है improvement in standard of living, लोगों के रहने के तौर तरीके में, जीवन में सुधार करना कि वो अच्छी तरीके से लाइफ को जिए, हाई क्वालिटी वाले प्रोडक्ट्स उनको मिल सके। नेक्स्ट आता है इंक्रीजिंग पर कैपिटल इनकम, जो भी कैपिटल की इनकम है पर पर्सन उसको इंक्रीज़ किया जा सके। ज़्यादा लोग काम कर रहे हैं, जैसे ही एम्प्लॉयमेंट जनरेट हो रहा है तो पर व्यक्ति आय भी इंक्रीज़ होती है, तो इससे इकोनॉमिक में जीडीपी, एनडीपी सब इंक्रीज़ होता है। नेक्स्ट आता है नेशनल सेल्फ रिलायंस, कि लोग अपने आप में सेल्फ डिपेंडेंट बने तो नेशन भी सेल्फ डिपेंडेंट बनेगा। नेक्स्ट आता है प्लान प्रोडक्शन, कि आप प्रोडक्शन को प्लानिंग के साथ जो भी आपने प्लान किया है उतना कर सकें। और लास्ट आता है equitable distribution of economic power, कि जो भी पावर थी उसका इक्वल डिस्ट्रीब्यूशन हो, सभी को इक्वल पावर मिले। तो ये थे कुछ role of rural entrepreneurs in economic. Next आता है how to develop rural entrepreneurship, कैसे rural entrepreneurship को डेवलप किया जा सकता है। तो फर्स्ट आता है कि strengthen the raw material base in rural area, कि जो भी रूरल एरिया में रॉ मटेरियल अवेलेबल है उनके बेस को स्ट्रॉन्ग किया जाए, मतलब कि वही रॉ मटेरियल का यूज़ सारे लोग करें किसी भी प्रोडक्ट को बनाने के लिए, चाहे वो हाई प्राइस में अवेलेबल। नेक्स्ट आता है कि fund should be available on time at the soft term and condition, कि जो भी रूरल एंटरप्रेन्योर को फंड की ज़रूरत है तो वो टाइम पे अवेलेबल हो और कम टर्म और कंडीशंस के साथ, ताकि वो उस टर्म कंडीशंस को फुलफिल कर सके। नेक्स्ट आता है डेवलप करना एंटरप्रेन्योर कॉम्पिटेंसीज को ट्रेनिंग के थ्रू, मतलब एंटरप्रेन्योर की स्किल्स डेवलप करना लोगों के अंदर ताकि वो और अच्छे तरीके से काम कर सके और उनको सभी चीज़ों का नॉलेज हो। जैसे अकाउंटिंग नहीं आता तो उनको अकाउंटिंग सिखाना, कंप्यूटर का नॉलेज प्रोवाइड करना, मार्केटिंग की स्किल्स देना।
ताकि उनका और डेवलपमेंट हो सके। तो, तो इन सभी से रिलेटेड ट्रेनिंग प्रोवाइड की जानी चाहिए। नेक्स्ट आता है disseminate information about the available facilities. Facilities available है उसके बारे में उनको इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड की जाए कि वो क्या-क्या एडवांटेजेस उनको मिल सकते हैं और वो इसका यूज़ कर सकते हैं। कुछ एरियाज़ में फ्री इलेक्ट्रिसिटी, पावर सप्लाई मिलती है रूरल एंटरप्रेन्योर को, तो उनको इस बारे में इंफॉर्मेशन प्रोवाइड की जाए। नेक्स्ट आता है मॉडर्न इंफ्रास्ट्रक्चर फैसिलिटीज़ की जो भी इंफ्रास्ट्रक्चर से रिलेटेड फैसिलिटीज़ है like water, power, transportation, buildings, तो उनको वो सारी फैसिलिटीज़ प्रोवाइड की जाए। नेक्स्ट आता है एनजीओ इन रूरल एरिया। बहुत सारे एनजीओ काम करते हैं रूरल एरिया के डेवलपमेंट के लिए, तो ये सारे तरीक़ों से रूरल एरिया का डेवलपमेंट हो सकता है। तो rural entrepreneurship के इस वीडियो में आपने पढ़ा इसका Meaning, डेफिनेशन, क्या Features होते हैं रूरल इंडस्ट्रीज़ के, क्या Need होती है रूरल entrepreneur की, इनके एडवांटेजेस, Importance, प्रॉब्लम क्या आती है rural entrepreneur को और इसको कैसे सॉल्व किया जा सकता है, और क्या गवर्नमेंट के Schemes चल रही है इंडिया में rural entrepreneur के डेवलपमेंट के लिए या उनको प्रमोट करने के लिए। वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक कीजिए, चैनल को Subscribe कीजिए और कमेंट कीजिए। और किसी टॉपिक पे वीडियो चाहिए तो आप कमेंट कर सकते हैं। Thank you.